Welcome to my channel JTET cracker. आज फिर से इस चैनल में आप लोगों का स्वागत है। आज बहुत ही इम्पोर्टेंट टॉपिक है, मतलब सब्जियां जो हम लोग खाते हैं, aalu matar gobhi, ये कहाँ से आया है इसके बारे में हम लोग आज जानेंगे। सबसे पहला है हरी मिर्च टमाटर aalu। हरी मिर्च टमाटर aalu ये कहाँ से आया है? दक्षिण अमेरिका से आया है, लेकिन लाया कौन है? पुर्तगाल का एक व्यापारी था, वहीं पुर्तगाल के व्यापारी ने दक्षिण अमेरिका से भारत लाया था। तो इसको याद कैसे रखेंगे? टमाटर कैसा लगता है खाने में? खट्टा लगता है। हरी मिर्ची तीता, और aalu जो है वो तो एक नंबर चीज़ है, उसके बिना कोई सब्जी बनता ही नहीं है, मतलब ज़्यादातर सब्जियों में aalu दिया जाता है। तो तीता, खट्टा और aalu। तीता क्या लगता है? मिर्ची, खट्टा टमाटर लगता है, और aalu, ये तीनों कहाँ से लाया गया है? दक्षिण अमेरिका से लाया गया है। तीता खट्टा aalu, तीता खट्टा aalu कहाँ से लाया गया है? दक्षिण अमेरिका से। तीता मतलब हो गया हरी मिर्च, खट्टा हो गया टमाटर, aalu जो सब्जियों का, सब्जी का जो सभी सब्जी में जो मिलाया जाता है aalu। उसके बाद है कॉफ़ी, भिंडी, बीन्स अफ्रीका से। कॉफ़ी चाय का एक चाय की तरह ही कॉफ़ी होता है जिसको पीते हैं हम लोग, पेय पदार्थ है कॉफ़ी, भिंडी और बीन्स। ब से भिं, ब से बीन्स, ब से भिंडी, ब से बीन्स, ब से भिंडी, ब भ, ब से बीन्स, ब से भिंडी, और क से कॉफ़ी, क ब भ कहाँ से? अफ्रीका से। ब से बीन्स, ब से भिंडी, क से कॉफ़ी, ये कहाँ से लाया है? अफ्रीका से। इसको याद रखिए, क क ब भ, अफ्रीका। कहाँ? अफ्रीका। कॉफ़ी, बीन्स, भिंडी कहाँ से? अफ्रीका से। कॉफ़ी, बीन्स, भिंडी कहाँ से? अफ्रीका से। आ, तीता खट्टा aalu कहाँ से? दक्षिण अमेरिका से। किसके द्वारा? पुर्तगाल के व्यापारी के द्वारा। दूसरा है gobhi matar। मटर का छिमरी जो होता है और gobhi लगभग एक ही सीजन में होता है, दोनों को मिला के जो सब्जी बनता है एक नंबर का टेस्टी सब्जी बनता है। मटर और gobhi दोनों को मिला के सब्जी बनाया जाता है। मटर gobhi कहाँ से आया है? यूरोप से। मटर gobhi यूरोप से, मटर gobhi यूरोप से। soyabeen चीन से। soyabeen नाम से लग रहा है कि सो जाओ, soyabeen. बीन्स याद रखिए, बीन और चीन, बीन और चीन। सुनने में एक जैसा लगता है एकदम, बीन और चीन, मतलब बीन का मतलब soyabeen और चीन एक देश, चीन से आया है बीन, बीन चीन। याद रखना कैसे, बीन चीन मतलब soyabeen कहाँ से आया है, चीन से आया है। इस तरह से इसको पढ़िए, इसको तीता खट्टा आलू दक्षिण अमेरिका, क ब भ कॉफी भिंडी और बीन्स, कॉफ़ी बीन्स भिंडी कहाँ से, अफ्रीका से। कॉफ़ी बीन्स भिंडी कहाँ से, अफ्रीका से। क ब भ कॉफ़ी बीन्स भिंडी अफ्रीका से। Soyabeen बीन चीन, soyabeen बीन मतलब soyabeen और चीन देश, चीन से आया है soyabeen. तो इस तरह से इसको याद रखना है, याद रखने का एक तरीका, इससे मतलब आसानी से याद रखा जा सकता है। और ये कई बार CTET में ये क्वेश्चन पूछा गया है, इसलिए मैं यहाँ पर बताना ज़रूरी समझ रहा हूँ। अगला पॉइंट है valkro, जिसको कि चरचरी भी कहता है। ये बैग में किसी चीज़ को पैक करने में उसमें साट के लगा दिया जाता है, उसको उखाड़ के फिर उसको खोला जाता है। जैसे बेल्ट वाला जो चप्पल होता है उसमें भी चरचरी रहता है थोड़ा सा, उसको साट दिया जाता है, वो टाइट हो जाता है, उसी को कहते हैं valkro. उसमें रहता क्या है, छोटे छोटे हुक टाइप का बना रहता है और सटने वाले में छोटा छोटा रुआ टाइप का रहता है जो कि उसको पकड़ लेता है, उसी को कहते हैं valkro. इसका, इसको जो बनाया था सबसे पहले किसने बनाया था, एक स्विट्ज़रलैंड का एक व्यक्ति था, उसका नाम था जॉर्ज मेस्ट्रल। स्विट्ज़रलैंड का एक व्यक्ति जॉर्ज मेस्ट्रल कब बनाया था, 1948 में। valkro चरचरी किसने बनाया था, जॉर्ज मेस्ट्रल ने। कब, 1948 ईस्वी में। और वो जॉर्ज मेस्ट्रल कहाँ का था, स्विट्ज़रलैंड का था। यहाँ पर कि इस्तेमाल जूतों में, सैंडल में, बैग इत्यादि में किया जाता है। इसके अलावा बहुत सारा ये बहुत सारा जगह में इसका प्रयोग होता है, आप लोग देख लीजिएगा। पोचमपल्ली आंध्र प्रदेश में एक जिला का नाम है पोचमपल्ली। वहाँ के अधिकतर लोग बुनकर है, वहाँ बुनाई का काम होता है, कपड़े बुने जाते हैं और उसके बुनाई को क्या कहा जाता है, पोचमपल्ली या kalamkari के नाम से जाना जाता है। आंध्र प्रदेश में जो पोचमपल्ली जिला है वहाँ के बुनाई और बुनाई को पोचमपल्ली और kalamkari कहा जाता है। अगला पॉइंट है नल्ला मड़ा। नल्ला मड़ा ये भी आंध्र प्रदेश में है। कभी-कभी ये पूछा जाता है ये सब जगह कि नल्ला मड़ा किस राज्य में है, तो आंध्र प्रदेश में है। पोचमपल्ली का जो बुनाई है, पोचमपल्ली बुनाई किस राज्य का प्रसिद्ध है, किस राज्य का है, तो वो आंध्र प्रदेश का हो जाएगा। मुख्तारपुर गांव ये पोचमपल्ली जिला में है और पोचमपल्ली जिला किस राज्य में है, आंध्र प्रदेश में है।
आंध्र प्रदेश की भाषा तेलुगु। सभी राज्यों की अपनी अपनी भाषा है। भारत विविधताओं का देश है। तो उसी तरह से आंध्र प्रदेश में जो भाषा बोली जाती है उस भाषा का नाम है तेलुगु। कौन सी भाषा बोली जाती है आंध्र प्रदेश में? तेलुगु भाषा बोली जाती है। एक इम्पोर्टेंट क्वेश्चन यहाँ पर, आंध्र प्रदेश में एक लोगों का एक समूह होता है तो वो कैंप लगाते हैं, एक विशेष प्रकार का कैंप लगाते हैं और उस कैंप में देखा जाता है कि जिस लड़कियां की शादी कम उम्र में हो जाती है, भारत में तो ये अभी प्रचलन बहुत ज़्यादा है कि कम उम्र में शादी अभी भी हो रही है, तो शादी होने के बाद उसकी पढ़ाई छूट जाता है, पर वो आगे की पढ़ाई नहीं कर पाती है, तो उसके लिए वो कैंप लगाते हैं और चिन्हित करते हैं। जिस लड़कियां की शादी कम उम्र में हो जाती है उसको चिन्हित करके उसको फिर से पढ़ने के लिए प्रेरित करते हैं और फिर से उसको स्कूल भेजने में मदद करते हैं। तो आज का क्लास यहीं पर, इसको याद रखना है। तीता खट्टा आलू दक्षिण अमेरिका से आया है। कॉफ़ी बीन्स भिंडी अफ्रीका से आया है। soyabeen बीन चीन चीन से आया है। valkro का खोज 1948 में जॉर्ज मेस्ट्रल ने किया था। जॉर्ज मेस्ट्रल कहाँ का निवासी था? स्विट्जरलैंड का था। इसका यूज कपड़ों में। पोचमपल्ली बुनकर वहाँ पर बहुत ज़्यादा होते हैं और वहाँ के बुनाई को kalamkari या पोचमपल्ली कहा जाता है। तो आज का क्लास हम यहीं पर समाप्त करते हैं। आप लोगों से आग्रह है कि मेरे चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, सब्सक्राइब करें, कमेंट करें। धन्यवाद।